चलिए डिस्कस करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल। यहाँ से क्वेश्चन बहुत भर भर के आते हैं और ये तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, chemical properties of metal and chemical properties of non metal, ठीक है। चलो हमने क्या किया, ठीक है, केमिकल प्रॉपर्टीज को डिस्कस करने चल रहे हैं। यहाँ पे क्या होगा, मेटल की प्रॉपर्टीज, मेटल को रिएक्शन कराने चल रहे हैं ऑक्सीजन के साथ, ठीक है। क्या बनाएगा मेटल, क्या करेगा ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, तो क्या बनाएगा metal ऑक्साइड, क्या बनाएगा metal ऑक्साइड। जैसे पोटेशियम जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है के टू ओ। इसी का एक जुड़वा भाई है Na plus O two gives N A two O. ये दोनों ही रिएक्शन हाईली क्या होती है, एक्सोथर्मिक होती है। क्या होती है, हाईली एक्सोथर्मिक, क्लियर है। और देखो ये मेटल ऑक्साइड क्यों है, क्योंकि देखो सोडियम और पोटेशियम और कैल्शियम ये सभी तुम्हारे क्या होते हैं, मेटल होते हैं। ये सभी क्या होते हैं, मेटल होते हैं। अगर मेटल के की रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ हो रही है, इसे कॉल्ड क्या, मेटल ऑक्साइड वहां पे क्या होता है, फॉर्म होता है, ठीक है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। हमारी नेक्स्ट रिएक्शन कह रही है मेटल की रिएक्शन करने चल रहे हैं किसके साथ, वाटर के साथ, और बनाता क्या है, मेटल हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और वहां पे क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। सर एक बार जनरल इक्वेशन लिख दीजिए। जनरल इक्वेशन क्या है, देखो मेटल क्या करेगा, वाटर के साथ रिएक्शन करेगा, gives metal hydroxide plus H two, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, अब इसका एग्जांपल ले लेते हैं। पोटेशियम, ठीक है, तो वाटर के साथ रिएक्शन कराया हमने, ठीक है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड प्लस एच टू, ठीक है। चलो सोडियम ले लो, NaOH बनेगा और वहां पे क्या होगा, H2 की फॉर्मेशन होगी ना। कभी कभी आपने देखा होगा बहुत सारे यूट्यूबर क्या करते हैं, तालाबों में सोडियम को पोटेशियम को फेंक देते हैं ना, तो वहां एक बहुत बड़ा साउंड क्रिएट होता है, बहुत ज़्यादा वहां पे क्या होती है, ब्लास्ट की आवाज़ सुनाई देती है। वो जो ब्लास्ट की आवाज़ है एक्चुअल में ना, वो किसके कारण आती है, वो हाइड्रोजन के कारण आती है। क्यों आती है, क्योंकि जो सोडियम और पोटेशियम होता है ये तुम्हारे क्या होते हैं, हाईली रिएक्टिव एलिमेंट है।
ये क्या है तुम्हारे हाईली रिएक्टिव एलिमेंट है। और हाईली रिएक्टिव एलिमेंट्स के थ्रू वहाँ पे क्या होती है, फायर जनरेट होती है। और फायर क्या करती है, हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके पॉप साउंड क्रिएट करती है। कैसा साउंड क्रिएट करती है, पॉप साउंड, ठीक है। और वही साउंड तुमको क्या करता है, सुनाई देता है, ठीक है। हमारी नेक्स्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। कैल्शियम की रिएक्शन वाटर के साथ इसलिए इंपॉर्टेंट होने वाली क्योंकि बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन ये आता है कि ऐसे मेटल बताओ जो वाटर के साथ रिएक्शन करके उसकी सरफेस पे फ्लोट करने लगता है, मतलब तैरने लगता है। तो वो मेटल कौन कौन से होते हैं तुम्हारे, कैल्शियम और मैग्नीशियम दो मेटल हैं जो वाटर के साथ रिएक्शन करके उसकी सरफेस पे फ्लोट करने लगता है, ठीक है। इसको भी समझाएँगे क्यों फ्लोट करने लगता है। देखो पहले कैल्शियम की रिएक्शन बता दें वाटर के साथ, ठीक है। वो क्या करता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्मेशन करता है, प्लस वहाँ पे क्या निकलता है, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है, ठीक है। और आपने देखा, देखो यहाँ पे आपने क्या लिया है, वाटर लिया है, एच टू ओ लिया है, क्लियर है। और आपने यहाँ पे क्या कर दिया है, कैल्शियम को एंटर कराया है। क्या कराया है, कैल्शियम को एंटर कराया है। और आपको पता है ना, जो कैल्शियम होता है ये क्या होता है, लेस रिएक्टिव होता है। कैल्शियम क्या होता है, लेस रिएक्टिव होता है, किसकी कंपैरिजन में, सोडियम और पोटेशियम की कंपैरिजन में। तो वहाँ उतनी फायर जनरेट हो ही नहीं पाएगी कि वो पॉप साउंड क्रिएट कर पाए, किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ। तो वो क्या करता है, यहाँ पे जो हाइड्रोजन गैस बनी है उसी के साथ कैल्शियम क्या हो जाता है, उसके सरफेस पे स्टिक हो जाता है, मतलब चिपक जाता है। और गैस है तो डेफिनेटली वो वाटर की सरफेस पे आ जाएगी, और जब वाटर की सरफेस पे आ जाएगी तो कैल्शियम और जो तुम्हारा मैग्नीशियम होता है वो क्या करने लगता है, वाटर की सरफेस पे फ्लोट करने लगता है, ठीक है भाई। क्या करने लगेगा, फ्लोट करने लगेगा, ठीक है। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि ऐसे दो मेटल बताओ जो वाटर की सरफेस पे फ्लोट करते हैं, तो डेफिनेटली तुम्हारा वो मेटल कौन से हो गए, कैल्शियम हो गया और कौन सा हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ठीक है। चलो एक रिएक्शन मैग्नीशियम के साथ भी देख लेते हैं। देखो गिव्स MgOH का होल ट्वाइस प्लस H2, ठीक है। तो तुम्हारे दो मेटल कौन कौन से बन गए, वो तुम्हारे बन गए कैल्शियम और मैग्नीशियम, ठीक। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। अब देखो नेक्स्ट रिएक्शन किसके साथ होने जा रही है, एल्युमिनियम की रिएक्शन किसके साथ है, वाटर के साथ है, ठीक है। अब देखो जब एल्युमिनियम क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्शन करता है ना, कोल्ड वाटर के साथ, तो ये जो रिएक्शन होती है वो बहुत स्लो होती है, ठीक है। ये रिएक्शन जो होती है बहुत स्लो होती है, तो हमको किसके साथ रिएक्शन करानी पड़ती है, एल्युमिनियम की रिएक्शन स्टीम के साथ, ठीक है।
इसके साथ भाई स्टीम के साथ। अब देखो ये क्या बनाएगा, A L two O three plus वहां पे क्या बनेगी, हाइड्रोजन गैस वहां पे प्रोड्यूस होगी, ठीक है, क्लियर है। तो फिर इसको समझ लेते हैं। देखो जब भी एल्युमिनियम क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्शन करता है, तो वो रिएक्शन क्या होती है, बहुत स्लो होती है। तो हम किसके साथ रिएक्शन करा देते हैं, एल्युमिनियम की रिएक्शन वाटर के साथ तो कराते हैं, फॉर्मूला तो वाटर का ही, लेकिन वो फॉर्म जो है वो किसके फॉर्म में लिखा गया है, गैसियस फॉर्म में, मतलब स्टीम की फॉर्म में। तो वहां पे क्या होगा, एल्युमिनियम ऑक्साइड की फॉर्मेशन होगी और वहां पे क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस बनेगी, ठीक है। चलो अब देखो जिंक किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, वाटर के साथ, इसकी भी रिएक्शन सेम होगी, ठीक है। जब भी ये क्या करेगा, वाटर के साथ रिएक्शन करेगा तो इसकी रिएक्शन क्या होती है, स्लो होगी। और जब ये क्या करेगा, स्टीम के साथ रिएक्शन करेगा तो वहां zinc oxide plus hydrogen gas वहां पे प्रोड्यूस होगा, ठीक है। देखो जिंक क्या करेगा, जब भी वाटर के साथ रिएक्शन करेगा तो रिएक्शन कैसी होगी, स्लो होगी, ठीक है। तो जिंक को किसके साथ रिएक्शन कराएंगे, एच टू ओ के साथ। अब वो किसकी फॉर्म में रहेगी, स्टीम की, ठीक है। आप इसी कौन सा Metal किसके साथ रिएक्शन कर रहा है, कब किस फॉर्म, क्या कंडीशन हो रही है, इसलिए क्योंकि देखने में रिएक्शन आपको एक ही जैसे लगेगी, लेकिन वो रिएक्शन एक जैसी नहीं होती है, ठीक है, हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या बनेगा, जिंक ऑक्साइड प्लस वहां पे क्या होगा, हाइड्रोजन गैस वहां पे क्या होगी, प्रोड्यूस होगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन भी तुम्हारी एग्जैक्टली वैसे ही है। जब भी आयरन क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्शन करता है, इसकी जो रिएक्शन होती है स्लो होती है। आपने देखा होगा रस्टिंग ऑफ आयरन ना, तो रस्टिंग ऑफ आयरन क्या होती है, एक बहुत स्लो रिएक्शन होती है, ठीक है। तो इसको बता दे रहे हैं, एफई जब क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है, तो रिएक्शन भी ऑलरेडी क्या होती है, बहुत स्लो होती है। तो इसको भी हम क्या करते हैं, एफई को हम क्या करा रहे हैं, स्टीम के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, ठीक है, स्टीम के साथ। तो वहां पे क्या बनेगा, F E three O four plus H two की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। मतलब ये रिएक्शन क्या होगी, बहुत स्लो होगी, और ये रिएक्शन क्या होगी, बहुत फास्ट होगी। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो आयरन है ये कैसा आयरन है, रेड हॉट आयरन है। रेड हॉट आयरन मतलब आयरन को जब हीट कर देते हैं तो वहां जो आयरन बस दिखता है आपको वो कैसा दिखता है, रेड फॉर्म में दिखता है। देखा होगा ना आपने कि जब भी लोहे को गर्म करते हैं तो वो किस फॉर्म में दिखता है, लाल कलर का दिखता है। तो उसे ही हम लोग बोलते हैं रेड हॉट आयरन को जब स्टीम के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो F E three O four की फॉर्मेशन हो रही है और वहां पे हाइड्रोजन गैस क्या हो रही है, प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। हमारी नेक्स्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो Metal की रिएक्शन हम किसके साथ रिएक्शन कराने चल रहे हैं, एसिड के साथ, ठीक है। तो देखो Metal क्या करता है।
जब भी एसिड के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, Metal सॉल्ट बनाएगा, प्लस वहां पे क्या बनाएगा, हाइड्रोजन गैस बनाएगा। ठीक है, कैसे सर एग्जांपल दे दीजिए, तो देखो जिंक प्लस एच सी एल क्या बनाएगा, Z N C L two plus hydrogen gas. ठीक है सर, एक एग्जांपल और दे दीजिए, तो लो देखो बेटा, जिंक किसके साथ रिएक्शन करा, एच टू एस ओ फोर के साथ, क्या बनाएगा, Z N S O four plus H. ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ है, Metal क्या कर रहा है, एसिड के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो Metal सॉल्ट की फॉर्मेशन हो रही है और वहां पे क्या बन रहा है, हाइड्रोजन गैस बन रहा है। ठीक है, चलो देखो एक टॉपिक आ गया, कह रहा है हाइड्रोजन गैस वहां पे इन्वॉल्व नहीं होती, मतलब हाइड्रोजन गैस की फॉर्मेशन नहीं होती, कब, जब Metal नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है। तो सर इससे पहले आपने क्या टॉपिक पढ़ा है, तो देखो इससे पहले हमने टॉपिक ये पढ़ाया आपको कि जब भी Metal क्या कर रहा है, एसिड के साथ रिएक्शन कर रहा है, Metal जब एसिड के साथ रिएक्शन कर रहा है तो वहां हाइड्रोजन गैस तो प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन अगले ही पल आपने क्या किया है, हाइड्रोजन गैस वहां प्रोड्यूस नहीं हो रही, कब, जब Metal क्या कर रहा है, नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन कर रहा है। भाई नाइट्रिक एसिड मतलब एच एन ओ थ्री के साथ वहां पे क्या कर रहा है, जब रिएक्शन हो रही है तो वहां हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस नहीं हो रही है। तो बता दे क्यों नहीं हो रही है, देखो जो नाइट्रिक एसिड होता है H N O three, H N O three जो होता है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। क्या होता है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो डेफिनेटली वहां पे क्या होगा, जो हाइड्रोजन बनती है वो ऑक्सीजन के साथ मिलके क्या बना लेती है, एच टू ओ। इस वजह से वहां पे हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस नहीं होती। सर इसको केमिकल रिएक्शन के माध्यम से समझा दीजिए। तो, तो देखो कॉपर की रिएक्शन कराने चल रहे हैं नाइट्रिक एसिड के साथ एच एन ओ थ्री, तो वहां पे क्या बनेगा, सी यू एन ओ थ्री का whole twice plus N O two plus H two O. तो यहाँ पे जो हाइड्रोजन बनी थी ना, बहुत कम टाइम के लिए जो हाइड्रोजन बनी थी वो क्या करेगा, ऑक्सीजन को ले लेगा। तो ऑक्सीजन के साथ लेने के बाद क्या बना देगा, वो एच टू ओ की फॉर्मेशन कर लेगा। इसी वजह से कहा जाता है कि नाइट्रिक एसिड के साथ जब भी Metal रिएक्शन करती तो वहां पर हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस नहीं होती। लेकिन हम तुमको ऐसा भी Metal बताने चल रहे हैं जो नाइट्रिक एसिड के साथ भी क्या करता है, हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है। वो जब नाइट्रिक एसिड बहुत डाइल्यूटेड फॉर्म में, बहुत बहुत डाइल्यूटेड फॉर्म में होता है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, मैग्नीश-, मैग्नीशियम को और मैंगनीज को ले लेंगे, तो वहां पे क्या होगा, हाइड्रोजन गैस वहां पे प्रोड्यूस होती है, मतलब Mg और Mn ना। जब nitric acid H N O three very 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 diluted form में होगा, क्या होगा, डाइल्यूट फॉर्म में होगा, तो वो क्या बनाएगा, हाइड्रोजन गैस वहां पे क्या करेगी, प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, क्लियर है, चलें आगे, चलो नेक्स्ट सेक्शन देखते हैं।
देखो कह रहा है जो metal ऑक्साइड होता है, तो metal ऑक्साइड का जो नेचर होता है वो कैसा होता है, बेसिक होता है। क्या होता है, जो नेचर होता है उसका metal ऑक्साइड का वो बेसिक होता है। तो देखो metal ऑक्साइड किसके साथ रिएक्शन करना चल रहा है, वाटर के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बनाएगा, metal हाइड्रोक्साइड। देखो metal क्या कर रहा है, metal ऑक्साइड किसके साथ रिएक्शन करना है, वाटर के साथ रिएक्शन करने चल रहा है। तो वहां क्या करेगा, metal हाइड्रोक्साइड, वहां पे क्या करेगा, metal हाइड्रोक्साइड की वहां पे क्या करेगा, फॉर्मेशन करेगा। जैसे K2O, देखो metal ऑक्साइड है कि नहीं है, ठीक है। अब वो किसके साथ रिएक्शन करने चल रहा है, वाटर के साथ, तो बनाएगा क्या, KOH, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। चलो देख लेते हैं, एक साथ रिएक्शन और दे दीजिए। तो देखो सोडियम ऑक्साइड को हम क्या कर रहे हैं, वाटर के साथ रिएक्शन करने चल रहे हैं, वो क्या बनाएगा, NaOH, ठीक है। I hope आपको ये रिएक्शन समझ में आ गई हो। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। हमारी नेक्स्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये कभी कभी क्या होता है, एम्फोटेरिक नाम से पूछा जाता है। तो एम्फोटेरिक क्या होता है समझते हैं। ये क्या होता है, एम्फोटेरिक के नाम से ये रिएक्शन पूछी जाती है। एम्फोटेरिक ऐसी रिएक्शन होती है जब metal ऑक्साइड क्या करता है, ठीक है, metal ऑक्साइड एसिड और बेस जब दोनों के साथ रिएक्शन करती है तो वो क्या कहलाती है, एम्फोटेरिक कहलाती है। क्या चीज सर एक बार फिर से समझा दिए। कुछ metal ऑक्साइड ऐसे पाए जाते हैं जो acid as well as base के साथ भी रिएक्शन करती है, तो उस metal ऑक्साइड को हम लोग बोलते हैं एम्फोटेरिक, ठीक है। तो उनमें से ही क्या है, जिंक ऑक्साइड है और एल्युमिनियम ऑक्साइड है। सर एक ही रिएक्शन बता दीजिए, चलो देख लो आओ। जिंक ऑक्साइड, ठीक है, क्या कर रहा है, HCl के साथ रिएक्शन कर रहा है, तो जिंक क्लोराइड की फॉर्मेशन हो रही है, प्लस वहां पे क्या हो रहा है, हाइड्रोजन H2O की फॉर्मेशन हो रही है, ठीक है। चले आगे, अब देखो फिर इसकी बेस के साथ बता दीजिए, तो NaOH ले लूं, तो ये क्या करता है, Na2ZnO2, Na2ZnO2 plus वहां पे क्या बनाएगा, H2O। और यही तुम्हारा क्या है, सोडियम जिंकेट है, यही तुम्हारा क्या है, सोडियम जिंकेट, ठीक है। और ये कई बार बोर्ड में आ चुका है, ठीक है। चलो सर एल्युमिनियम ऑक्साइड की रिएक्शन भी बता दीजिए, तो देखो आओ चलो देखते हैं। Al2O3 क्या कर रहा है, HCl के साथ रिएक्शन कर रहा है, AlCl3 प्लस H2O, ठीक। सर इसकी एक रिएक्शन किसके साथ बता दीजिए, बेस के साथ बता दीजिए। तो देखो Al2O3 प्लस NaOH, Gives Na air O two plus H two O. Sir इसका नाम क्या होगा? तो इसका नाम होगा सोडियम एल्यूमिनेट। क्या होगा नाम? सोडियम सोडियम एल्यूमिनेट, ठीक है। कभी कभी ये रिएक्शन पूछी जाती है और बच्चे लिख देते हैं क्या, नो रिएक्शन। क्यों? क्योंकि भाई देखो यहाँ पे क्या होता है, जिंक तुम्हारा क्या है, लेस रिएक्टिव है सोडियम से, तो बच्चे कई बार लिख देते हैं कि नो रिएक्शन बिटवीन देम, वहां पे रिएक्शन नहीं हो रही है। तो भाई ये ध्यान रखना कि जब भी क्या करेगा सोडियम ऑक्साइड सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा तो सोडियम जिंकेट और वाटर की फॉर्मेशन होती है। बच्चे कई बार क्या करते हैं, बहुत बार कहा जाए, हम लोग हमेशा बोर्ड की कॉपियां चेक करते हैं, प्री बोर्ड की कॉपियां चेक करते हैं, वहां पे बच्चे हमेशा ये लिख देते हैं कि नो रिएक्शन बिटवीन देम, तो वहां पे क्या होगी, रिएक्शन होगी और वो क्या होगी, सोडियम जिंकेट की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। चलो चलो अब चल रहे हैं chemical properties of non metal. Non metal क्या होते हैं भाई, देखो कैल, कार्बन ले लो, सल्फर ले लो ना, ये सभी क्या होते हैं, नॉन मेटल होते हैं। नॉन मेटल का मतलब ये होता है जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, वही तुम्हारे क्या होते हैं, नॉन मेटल होते हैं, ठीक है। अब नॉन मेटल की रिएक्शन कराने चल रहे हैं किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ। तो चलो आओ देख लो, गिव्स सीओ, ठीक है। फिर एक रिएक्शन इसी की बनती है। सर दोनों रिएक्शन देखने में एक ही जैसी लग रही है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोडक्ट बन रहा है, एक में तुम्हारा क्या बन रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड, एक में तुम्हारा क्या बन रहा है, कार्बन मोनोऑक्साइड, और एक में तुम्हारा बन रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। क्या बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड। सर ऐसा क्यों हो रहा है, तो समझते हैं। देखो भाई ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है, यहाँ जो ऑक्सीजन है वो इनसफिशियंट ऑक्सीजन है। इनसफिशियंट का मतलब होता है वहां पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर बात किया जाए तो यहाँ पे सफिशियंट ऑक्सीजन है। सर इसका एग्जाम्पल दीजिए। तो देखो जब हमारी मम्मी क्या करती है, घर में गैस पे खाना बनाती हैं, तो जब गैस खत्म होने वाली तो वो एक क्या करता है, येलो फ्लेम देता है। तो येलो फ्लेम का मतलब ही है कि गैस वहां पे क्या हो रही है, खत्म होने वाली है, ठीक है। तो जब येलो फ्लेम देने लगे तो ये जान लेना वहां पे जो कंबशन हो रहा है वो कैसा हो रहा है, इनकम्प्लीट कंबशन। मतलब जब भी इनकम्प्लीट कंबशन होगा, इनकम्प्लीट, ठीक है, जब भी इनकम्प्लीट कंबशन होगा तो वहां पे कैसी फ्लेम आएगी, येलो फ्लेम आएगी। और जब भी क्या होगा, नई नई गैस आती है ना, तो वो कैसा फ्लेम जनरेट करती है, ब्लू फ्लेम जनरेट करती है। तो वहां पे क्या होता है, कंप्लीट कंबशन होता है।
क्या होता है? कंप्लीट कंबशन, ठीक है। आई होप आपको ये रिएक्शन समझ में आ गई। सर एक बार फिर से बता दीजिए। तो देखो जब क्या करते हैं, कार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है और वहां पे क्या आ रही है, येलो फ्लेम आ रही है, तो वो कैसा कंबशन है? इनकम्प्लीट, मतलब वहां पे जो ऑक्सीजन है वो सफिशिएंट क्वांटिटी में नहीं है। लेकिन अगर बात किया जाए तो कार्बन जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रही है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस की फॉर्मेशन हो रही, तो वहां पे कैसा आएगा फ्लेम? ब्लू फ्लेम आएगा। कैसी फ्लेम आएगी? ब्लू फ्लेम। और जब भी ब्लू फ्लेम आएगी तो वहां पे कंबशन कैसा है? कंप्लीट कंबशन है, ठीक है। आई होप आपको ये रिएक्शन समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। हमारी नेक्स्ट रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखो कह रहा है non metallic oxide are acidic in nature. जो तुम्हारा नॉन मेटालिक ऑक्साइड होता है वो तुम्हारा क्या होता है? एसिडिक इन नेचर होता है। सर इसको प्रूफ करके भी दिखाइएगा। तो देखो नॉन मेटालिक ऑक्साइड ले लो, CO2 ले लो, ठीक है। जब H2O के साथ रिएक्शन कराओगे, ठीक है, ठीक, तो वो क्या बनाता है? Carbonic acid, H2CO3। इसका नाम ही क्या है? कार्बोनिक एसिड। देखो एसिड की फॉर्मेशन हो कर रहा है ना, और ये कार्बोनिक एसिड किसमें पाया जाता है? कोल्ड ड्रिंक में। किसमें पाया जाता है? कोल्ड ड्रिंक में, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, हमने ले लिया है non metallic oxide. Non metallic oxide मतलब नॉन मेटल प्लस ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रहा है। वाटर वहां पे ले लिया तो H2CO3 की फॉर्मेशन कर लिया, ठीक है। सर एग्जाम्पल एक और दे दीजिए, तो SO2 ले लो ना, तो क्या बनाएगा? H2SO3। इसका नाम क्या हो जाता है? सल्फ्यूरस एसिड। क्या हो जाता है इसका नाम? सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरस एसिड, ठीक है। और देखो सबके लास्ट में क्या लग रहा है? एसिड, तो यही तो कह रहा था, देखो एसिडिक इन नेचर होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट रिएक्शन।